पहले डिनर, फिर आइसक्रीम और अब ये ड्राइव। मैं इन सब का मकसद नहीं समझ पा रही। आसान कर देना मेरी मुश्किल।
क्या यार, मैं मैं तो मैं आउटिंग पर नहीं ले जा सकता क्या? सारा दिन तुम घर में घर में होती हो, बोर हो जाती होगी। बाहर निकलोगी, थोड़ी खुली फिजा में सांस लोगी तो अच्छा है, माइंड फ्रेश भी होता है।
इतनी परवाह है आपको मेरी? अच्छा एक बात पूछूं आपसे?
हाँ पूछो।
आप ये सब कुछ इसलिए कर रहे हैं ना कि हम दोनों एक रिश्ते में बंधने जा रहे हैं, इसीलिए इतनी अहमियत दे रहे हैं ना आप मुझे।
हाँ एक्चुअली हाँ, मुझे तुमसे कुछ खास बात करनी।
बताइए क्या बात है?
हाँ ये जो रिश्ता जबरदस्ती मुझ पर मुसल्लत किया जा रहा है, मैं नहीं निभा सकता हूँ। अम्मी के दबाव में आकर मैंने मैंने हाँ तो कर दी, मगर मैंने दिल से नहीं किया कुछ। वो मुझसे बात भी नहीं कर रही है इस बारे में। तो मैंने सोचा कि मैं तुमसे बात करूं, तुम अम्मी अब्बू से बात करो और उनको खुद इनकार कर दो।
यानी आप Mujhe Nafarman Aur Ehsan Faramosh Banana Chahte Hain, जबकि आप जानते भी हैं कि खाला और खालू जान के बहुत सारे एहसानात हैं मुझ पर। इस शादी से आपको एतराज़ है ना, तो आप खुद ही उन्हें मना करते हैं। इतनी हिम्मत नहीं है मुझ में कि एक पल में मैं एहसान फरामोश बन जाऊं।
यार तुम्हें इतनी सी बात समझ में क्यों नहीं आ रही है? मैं बार बार इनकार कर रहा हूँ इस शादी से कि मुझे नहीं करनी है। इतनी सी बात तुम्हारी अकल में क्यों नहीं आ रही है सदा? क्या हो गया तुम्हें?
चिल्लाएं मत ज़यान,
Okay I am sorry.
मैं किसी की नज़र में बुरा नहीं बनूंगी। मैं आपसे कह रही हूँ ना कि आप शादी नहीं करना चाहते तो आप खुद इनकार करते हैं। खुद तो आप एक सैराब के पीछे भाग रहे हैं और मेरी अकल पर शक कर रहे हैं।
Okay देखो सदफ, तुम्हारे पास अभी भी मौका है, तुम किसी भी अच्छे इंसान से शादी कर सकती हो जो तुम्हारा ख्याल रखे, तुम्हें दिलो जान से मोहब्बत दे। मैं तुम्हें सिवाय तकलीफ के और कुछ नहीं दे सकता हूँ।
जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम अम्मी।